सब्सक्राइब तो दिस चानल और प्रेस्ट बेल आइकन पूर मोर अप्डेट्स हलो स्टुडेंट वेलकम तु सुकला इंसेट्यूट स्टुडेंट आज मैं वीयल 28 वीडियो जो ट्रिक्नोमेटरी चप्टर थार्ड 11 क्लास मैथेमेटिक्स का है तो जो सब्सक्राइब तो इसके बाद तीन और करूंगा और यह टॉपिक आपका जो है एंसी अटी से का कंप्लीट हो जाएगा तो इस बीडियो में स्टुडेंट आप देखें आल्रेडी आपने कर लिया होगा और किया होगा तो इन से टैली करें और नहीं किया तो आप सांथ-सां और जिन्होंने कर लिया वो चेक करते जाएं कि उनका सही अगलत है तो देखें एक कोश्चन इसका यह है देरखा 9 इन अनी ट्रेंगल ABC प्रूब देट B प्लस C कॉस B प्लस C वाइटू A कॉस B माइनस C वाइटू स्टुडेंट है देखें इसका सल्यूशन कैसे करेंगे हम हम क्या करते हैं B plus C कॉस B plus C upon 2 A कॉस B माइनस C upon 2 यह जो कॉश्चन है इसमें हम थोड़ा सा चेंज करते हैं A को नीचे ले आते हैं student और यह बन जाएगा B plus C upon A equal to cos b minus c upon 2 upon cos b plus c upon 2 यह आगया student हमारे पास अब इस question में हम देखते हैं b plus c और a तो sign law लगाएंगे इसमें student क्या होगा sign law अब देखो हमने sign law लगाया हमने LHS ले लिया यहाँ पर left hand side इसी के अंदर वो क्या है LHS b plus c upon a अब इसमें sign law लगाएंगे student तो देखो क्या होगा sign लगाओ a की जगा b की जगा क्या हैगा k sign b अब डिरेक्ट्री हम इसमें डिरेक्ट्री लगा रहे है student sign law आपको पता sign law क्या होता है b की जगा क्या जगा k sign b c की जगा k sign c और a की जगा k sign a by sign law हमने sign law यूज़ कर दिया student अब देखते हैं हमारे पास k common आ गया अंदर बच गया sign b plus sign c upon k sign a k कट गया student बचा sign b plus sign c और sign b plus sign c का formula यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा 2 sign b plus c upon 2 और उसके बास cos d minus c upon 2 यहां sin c plus sin d formula आ गया student अब नीचे हमारे पास क्या है sin a sin a को लिख सकते हैं 2 sin a upon 2 cos a upon 2 यहां sin 2 a का formula लग गया अब इसको mention भी कर सकते हैं कि देखो because sin c plus sin d 2 sin c plus d by 2 cos c minus d by 2 और sin 2 a होता है 2 sin a cos a यह दो formula हमने use किया है student तब हमारे पास यह आया है अब next देखते हैं यह 2 2 कट गया हमारे पास और हमारे पास पता है a plus b plus c pi होता है student तो b plus c की value डाल देंगे हम pi minus a यहां बन जाएगा sin pi minus a upon 2 आ गया दोनों के नीचे और cos b minus c b minus c upon 2 और whole के नीचे आ गया sin a by 2 और cos a by 2 अब देखते हैं sin 90 by minus theta क्या होता है student यह भी आगको पता है sin 90 minus theta equal to cos theta 90 by value change होती student ते बन जाएगा cos a by 2 cos b minus c upon 2 upon sin a upon 2 cos a upon 2 अब cos a upon 2 cos a upon 2 cancel हो गया student हमारे पास result क्या बच गया यह result आ गया cos b minus c upon 2 upon sin a upon 2 फिर देखो a की value हम डालते हैं student यहाँ पे cos b minus c by 2 sin a की value हमारे पास यहाँ से क्या निकलेगी pi minus b plus c upon 2 यह हो जाएगा फिर sin 90 minus theta again क्या हो जाता है student वो हो जाएगा cos theta यह बन जाएगा cos b plus c upon 2 हमारे पास देखते हैं हमने जो student result निकाला हमारे पास क्या lhs क्या था b plus c upon a था और उसके equal to जो हम लेकर आएए rhs में क्या आया cos b minus c upon 2 cos b plus c upon 2 हमने देखो यह लिया था उनकी value डाला solve करके यह result आगया student इसमें डालत ही आया अब cross multiply करो यह prove हो गया दोनों equal है ठीक है अब cross multiply कर देंगे तो क्या बन जाएगा b plus c cos b plus c upon 2 equal to a into cos b minus c upon 2 यह prove हो गया जो कहा था हमें तो इस तरह से आप इसको prove कर सकते हैं student अब next मैं एक बार repeat कर देता हूं इसको यह हमें question दिया था हमने क्या क्या है यह ले लिया question को a नीचे ले गए और इस value को यहाँ पर यह k sign भी sign ला लग जाएगा k sin c नीचे k sin a k के common निकल के cut गया फिर sin c plus sin d फार्मर लगा है 2 sin c plus d by 2 student cos c minus d by 2 फिर sin a 2 sin a y 2 cos a y 2 2 to cancel हो गया फिर b plus c यहाँ से value निकाला क्योंकि यह pi होता है student हमारे पास यह result pi होता है तो यह बन जाएगा हमारे पास pi minus b plus c by 2 ठीक है b plus c के जगा क्या जगा b plus c के जगा पाई minus a pi minus a नीचे 2 2 आ गया cos b minus c by 2 फिर sin 90 minus again formula होता है cos यह बन जाएगा cos a y 2 cos cos कर गया यह दोनों बज गया student फिर a की value फिर यहाँ से निकालेंगे pi minus b plus c हो जाएगा pi minus b plus c upon 2 2 है यह भी sin 90 minus theta cos theta होता है cos b plus c by 2 अब देखते हैं यह हम ले के क्या चले थे b plus c upon a लिया था और यह प्रूब हो गया cross multiply कर दो तो देखो result student वह ही आगया हमारे पास student देखें question number 9 के बाद question number 10 आ रहा है यह भी दे रखा है triangle a b c prove that a cos a b cos b plus c cos c 2 a sin b sin c यह प्रूब कर कराना student lhs ले लिया हमने a cos a b cos b c cos c sign ला क्या है हमारे पास a k sin है b k sin c c और c की value क्या है k sin a k sin है b है k sin b और c क्या है हमारे पास k sin c जो a b c है small है side up length of triangle हो गया और capital a b c angle है अब यहां use कर देंगे student हमारे पास क्या होगा a की जगह आ गया k sin a cos a b की जगह आ गया k sin b cos b c की जगह आ गया k sin c cos c अब student देखें इसके आ गया हम step क्या करेंगे इसमें k के सभी में से common आ गया क्या बन जाएगा sin a cos a sin b cos b sin c cos c यह बन गया student अब देखो इसके बाद हम क्या कर रहे है हमने 2 से multiply और 2 से divide ठीक है हमने क्या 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 है तू से divide और 2 से multiply 2 sin a cos a 2 sin b cos b 2 sin c cos c यह तू समय से common निकालें कट गया वही आ जाएगा हमने बाहर 2 से divide कर दिया अंदर 2 से multiply कर दिया अब देखें student हमारे पास formula आता है देखो 2 sin a cos a क्या होता है sin 2 a ठीक है अब हमारे पास इको 2 sin a cos a हमारे पास दिया हो है तो इसकी जगा क्या बन जाएगा इसकी जगा बन जाएगा sin 2 a और 2 sin b cos b sin 2 b और 2 sin c cos c यह बन जाएगा sin 2 c अब इसके बाद student हमारे पास क्या होगा sin c plus sin d का formula देखे जानते हैं sin c plus sin d क्या होता है यह होता है 2 sin c plus d by 2 into cos c minus d by 2 यह formula हम use करेंगे sin c plus sin d तो क्या होगा 2 sin c plus d upon 2 into cos c minus d यानि 2 a minus 2 b upon 2 plus sin c sin 2 c को क्या लिशकते हम इसको भी खोड़ सकते हैं 2 sin c cos c ठीक है student अगला जो step है हमारे पास k upon 2 यह बन जाएगा 2 sin 2 a plus 2 b upon 2 2 2 निकल के कट गया बच गया बच गया sin a plus b into cos a minus b 2 कट गया plus 2 sin c cos c अब 2 2 बहार निकल आएगा student तो हमारे पास क्या आएगा देखो k upon 2 into 2 और sin a plus b है अब a plus b की value डाल देते हैं देखो a plus b में हम देखेंगे हमारे पास a plus b plus c equal to pi therefore a plus b की value क्या हो गई हमारे पास a plus b equal to pi minus c हम यहाँ पे डालते हैं तो देखो पहले हमने क्या क्या 2 common ले लिया ठीक है और a plus b के ज़िए क्या डाला हमने pi minus c cos a minus b and plus 2 तो common है निकल गया sin c cos c अब देखेंगे हैं student इसके बाद हमारे पास result गाएगा 2 2 तो कट गया और इदर बचा के हमारे पास और sin 180 minus theta देखो यह भी formula होगा हमारे पास because sin pi minus c equal to sin c 180 पे value बदलते नहीं और second quadrant में sin positive होता है student यह आगया हमारे पास तो sin 180 minus theta sin c हो गया sin c cos a minus b plus sin c cos c हो गया student अब देखें sin c sin c बाहर आगया common हमारे पास क्या बचा cos a minus b plus cos c student अब c की value फिर हम यहां से निकालेंगे तो c क्या हो जाएगा pi minus a plus b तो देखें student क्या बनता हमारे पास sin c cos a minus b और cos c की जागा pi minus a plus b यह बन जाएगा student हमारे पास cos a minus b और cos 180 minus theta क्या होता है student यह भी हमें पता है cos 180 minus theta minus cos theta होता है 180 पे value तो बदले की नहीं और second cordon में cos क्या होता है negative तो यह बन जाएगा student minus cos a plus b अब इसके बाद देखो एक और formula आजाता है हमारे पास वो formula क्या है student cos यहां पे लिखेंगे हमारे पास एक formula हो रहा है यह cos a minus b minus cos a plus b equal to क्या होता जानते हैं यह हो जाता है 2 sin a sin b यह बन जाता student 2 sin a sin b अब देखते हैं हमारे पास यह result क्या है गा इसको लिखते हैं cos a minus b minus cos a plus b है तो इसके according अगर लिखते हैं formula तो यह बन जाएगा cos a minus b minus cos a plus b 2 sin a sin b अब student देखते हैं 2 बार आगया k into 2 sin a sin b और sin c हमारे पास यह हुआ अब देखते हैं sin ला क्या होता है हमारे पास answer में तो sin b sin c देखो student आ रहा है यह ठीक है sin a नहीं आ रहा है और k भी नहीं आ रहा है तो k sin a क्या होता है आपको पता है k sin a a होता है यह लिखा है ना फर्मले में तो आप k sin a की value डाल देए तो k sin a की value क्या हो गई यह a हो गया student हम a डालेंगे तो देखो क्या हैगा 2 a sin b sin c right hand side के equal आ गया student therefore lhs equal to rhs hence proved जो कहा था हमने वो प्रूब कर दिया student फिर से repeat करता हूं मैं देखें एक question को हमें दिया वाया है यह question prove करके लाना है 2 a sin b sin c lhs a cause a b cause b c cause c लेकर sign लाग यहां में पता है एक जगर k sin a b के जगर k sin b c के जगर k sin c k common आया फिर यह बच गया student अब इसमें देखें है 2 से सभी को multiply और बहार divide कर दिया 2 sin a cause a क्या होता sin 2 a ऐसे sin 2 b sin 2 c हो गया अब sin c plus sin d कर देखें फर्मुला लिखा है मारे पास sin c plus sin d क्या होता है 2 sin c plus d by 2 cause c minus d by 2 और sin 2 c 2 sin c cause c होता है यह फर्मुला लिख दिया sin 2 sin 2 a 2 sin a cause a फिर लगा रिया है यहां पर अब देखें यह 2 to common आगे कट गया sin a plus b cos a minus b आगया 2 बाहर आई है यह same 2 to common आगया student बाहर कट गया यह sin a plus b cause a minus b और sin c cause c यह बच गया ना यहां पर 2 to बाहर निकल गया था और a plus b की value क्या डाली pi minus a pi minus c a plus b की और sin 180 minus theta क्या होता है यह भी हमें पता है sin theta तो वहाँ sin c रख दिया यह एजटीज है sin c sin c common आगया कि वैसे cos a minus b cos c अब c को यहां से change करेंगे pi minus a plus b एको डाला cos 180 minus theta formula minus cos theta तो minus cos a plus b आगया अब cos a minus b minus cos a plus b यह formula होता है 2 sin a sin b होता है student हमारे पास तो यह formula हमने रख दिया है आप अब bracket खोल दिया 2 बाहर आगया 2 sin c sin a sin b ठीक है अब देखते हैं हमारे पास sin a into k क्यों भी answer में नहीं आ रहा है तो sin a into k होता है sin a k गोटा कर a डाल दिया और right hand side student हमारा answer आ गया अब इसके बाद clear हो गया होगा next question 11 student देखें question number 11 आईए in triangle ABC cos a upon a cos b upon b plus cos c upon c equal to this prove करना student LHS ले लिया हमने cos a upon a cos b upon b cos c upon c by cosine law cos a law के दर क्या होगा by cos a law cos a law हम लगा रहे हैं यहां पर cos a student तो क्या होगा cos a की value क्या होती जानते है cos a की value हमारे पास b square plus c square minus a square upon 2bc और into a और है a आगया है ठीक है आप student cos b है तो b है तो b है तो b छोट दो बाकी बागी क्या बचा हमारे पास वो b minus होता है तो बचा a और c आज़ेगा यहां पर a square plus C square minus B B square और नीचे twice of AC into B फिर plus student हमारे पास है कॉस C, तो क्या हो जाएगा C को छोड़ दो, तो बचा A square plus B square और C minus हो जाएगा और upon 2 A, B और C हमारे पास है अब देखते हैं, student इन सभी में एक चीज और देखो बहुत अच्छा नजार आ रहे हैं स्यम क्या हुआ है तु एबी सी तो ऊब इसकेर प्ल draws सी स्केर-o अब दि fattyねぇ के वाद माइन स्केर प्लस ही इसकेर प्लस है काट गया W då gonna we who do گ एप ईसकेर प्लस है स्केर कट गया माइनस एसyi मैंग स्केर प्लस ही में और कड़ गया a square plus b square plus c square upon 2abc यह देखें right hand side आगया same student हमारे पास therefore lhs equal to rhs मैं एक बार repeat कर रहा हूं student इस तरह हम कह सकते हैं hence proved जो कहा था वो हमने prove कर दिया हमने lhs लिया सीधा cos है तो cos हमें पता है cos a की value क्या होती है जो a है तो यह minus होगा a square बाकी b square plus c square नीचे 2bc यहां b है तो b square minus होजागा बाकी 2 plus a square plus c square upon 2ac और b है c है तो c square minus बाकी a square plus b square नीचे 2ab और c था नीचे का same है वो पर adjectives आ जाएंगे कट कर जो बच गया student वो answer आ गया हाँ student देखें अब यह हमारे पास twelfth question है b square minus a square a quad a c square minus a square quad b a square minus b square quad c 0 equal proof करना student LHS ले लिया हमने अब देखते हैं हमारे पस यह value लेकर अब हमें solve करना जीरो यानि सब कुछ cut put जाएगा और जीरो आएगा तो देखते हैं पहले तो हमारे पास यह जो value है b square minus c square into quad a हमें quad का कोई formula नहीं होता ठीक है तो हम इसको यहां पर cos a upon sine a करके कर सकते हैं c square minus a square cos b upon sine b फिर यहां पर आएगा a square minus b square cos c upon sine c अब जानते हैं student cos है तो को sine ला लगा दें और sine a है तो sine ला लग जाएगा अब देखें यहां पर b square minus c square cos a तो student अगर cos a है तो a minus होगा बाकी क्या बचा है b c तो हम लिखेंगे हैं b square plus c square minus a square और upon sine a है तो sine a क्या होता है student आपको पता है हमारे पास sine ला क्या है a upon sine a b upon sine b c upon sine c equal to k होता है तो हमारे पास a क्या हुआ k sine a हमें चीए sine a student तो k कहां आ जाएगा k नीचे आ जाएगा इसका अबलब sine a की value क्या हो गई a by k ऐसे sine b की value क्या हो जाएगी b by k sine c क्या हो जाएगा student c by k ठीक है इस तरह से sine b की value आ गई साइन सी की आ गई यह साइने की आ गई तो हमारे पास यह value substitute कर देंगे साइने ठीक है तो साइने साइन भी साइन सी को तो साइने को हम क्या लिखेंगे a upon k जब a upon k करेंगे student तो k कहां चला जाएगा ऊपर ठीक है हमारे पास और उससे भी पहले देखो जैसे हमने कोसाइन ला लगाया तो कौ से क्या होता है यहां पर कौ से होता है b square plus c square minus a square upon 2bc तो अभी हमने यहां पर देखो पूरा लिखा नहीं है b square plus c square minus a square और upon क्या हो जाएगा 2bc तो यहां पर आगया 2bc और sign a क्या था sign a क्या था a upon k तो a यहां पर आजाएगा और और k कहां चला जाएगा उटाओकर ऊपर चला जाएगा student हमने क्या किया एक step कम कर दिया अगर आप एक step कम नहीं करना चाहें तो बढ़ा सकते हैं अगले step में करें ठीक है वहां पर हम ऐसे भी कर सकते हैं मैं सीधा देखो लिखूं b square c square minus a square और यहां पर आगया 2bc into sign a की value क्या हो गई sign a की value a upon k यह हो गया student अब देखें यहां पर आगया c square minus a square अब cos b है तो क्या हो जाएगा a square plus c square minus b square upon 2ac into sign b क्या हो जाएगा sign b हो जाएगा b upon k तो b upon k फिर यहां पर आगया student a square minus b square cos c क्या हो जाएगा a square b square minus c square upon 2ab into sign c की value क्या होगी student c upon k अब देखते हैं k उल्टाओकर उपर चला जाएगा सभी में और सभी में से k common भी निकल रहा है student तो अगला step देखें हम क्या कर रहे हैं k को common ले ले लेते यहां पर के हमारे पास common आगया सभी में से ठीक है बाहर निकल आया और ऊपर क्या आगया और नीचे क्या हुआ 2abc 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 सभी में है ठीक है student तो k भी common आगया ऊपर और 2 नीचे आगया common सभी में से और 2abc सभी के अंदर है यह देखें है student यह 2abc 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 वह भी बाहर ले लिया हमने तो हमने बाहर ले लिया 2abc और जो k था ऊपर चला गया अब नीचे कुछ नहीं रह गया अब देखो यह 1B2 से अंदर कर आगया हमारे पास 2abc माइनस c2 into b2 plus c2 minus a2 फिर c2 minus a2 और बन गया a2 plus c2 minus b2 फिर a2 minus b2 फिर a2 plus b2 minus c2 यह step आगया कहा है student अमने क्या किया जो नीचे के के था उल्टा ऑगर ऊपर चला गया common आगकर बाहर 2abc 2abc सभी में थे वो भी बहार निकाल लिया यह दोनों product यह दोनों product यह दोनों product बच गए अब student देखो हम क्या कर रहे हैं इनको multiply कर रहे हैं अगला step देखें k upon 2abc अब b square से सब को product करें तो देखो क्या आता है और आपने और इनको order में लिखना है जैसे देखो a b c order होता है तो कहीं b a आ रहा है तो b a नहीं लिखना आपको a b उसका फैदा क्या होगा जब आप इसको लिखेंगे a b plus है कहीं a b minus है कट जागा रहे है तो a b और b लिखा तो आप इसको दोनों को तो b square c square आया है ठीक है b square को a square से किया है तो b square a square नहीं लिखना है हमें हमें लिखना है a square b square a पहले आता है b बात में अब देखें इसके बद माइनस c square से सब को मर्ल लिपलाई करने तो क्या होगा minus c square b square तो लिखेंगे b square minus c square और minus c square c square minus c square minus c square minus a square plus a square c square अब दो को c square से सब को multiply करेंगे student क्या है आएगा हमारे पास c square a square a square c square c square c square c4 c square b square b square c square फिर a square a square a square a square a square c square जाएगा हमारे पास a square c square a square c square फिर a square b square को करोगे तो plus a square b square minus minus plus अब इनको खोलेंगे student तो क्या बनेगा a4 फिर a square b square minus a square c square minus a square b square minus b4 plus b square c square ये आगया हमारे पास calculation अब student देखो इनको हम cancel करते हैं तो result के आएगा अब देखो हमारे पास minus b4 plus b4 ये रहा अब b square c square positive है तो अब आओ b square c square negative अब a square b square negative है तो a square b square देखो कहा रहा है ये रहा positive ठीक है हमारे पास लिया a square b square ठीक है देखो पहले हमने b4 को b4 से काटा थीक है फिर a square b square positive negative एंब दोनों को positive negative काटा अब यहां जैसे minus c4 है तो plus c4 दिखो ये कट गया फिर a square c square positive हो तो a square c square negative ये कट गया the first a square c square positive एचल एचल दो a square c square negative ये कट गया इसकर के पाज़िटीव नेगिटीव तो यह स्टुडइंट अपनी आप कटते हैं यह तो मैंने मिला मिलागे काटें आप को पता है और कमलेशन सही तो सारेफटफट काड सकते हो टीक यह सारे कैंसील होने हैं जब सारे कैंसील हो गए जखो रिजल्ट हमारे पास क्या आता है लास्ट में लास्ट में रिजल्ट आएगा के अपान 2ABC सिंटो जीरो और जीरो इन्टो जीरो यह राइट हैंड साइड आ गया एक बार रिपीट करता हमें स्टुडेंट जरा शॉर्ट फटाफट देखें आप हमने ले लिया और कॉट एकॉट भी उक्षी उनको खोल दिया साइन निकल जाती है स्टुडेंट अगर हमें साइन निकालना साइन ऊपर गया के नीचे आगए अपन के साइन एसे बागे निकलाएंगे सब्सक्राइब तो अगर अगर और में लिखते तो दिक्कत क्या थी इस्टुडेंट देख रहे हैं अब जैसे हमाई पास minus b square c square है और आपने order में लिखा दूसी तरफ plus लिख रहे हैं c square b square आप सुचेंगे दोनों value अलग हैं अलग नहीं है तीक है जैसे हम कहते हैं 2 into 3 minus 3 into 2 अलग नहीं है दोनों same हैं अगर 2 into 3 into minus 2 into 3 रहेगा तो आपको पढ़ने में easy लगेगा इसलिए order में लिखे जाते हैं नम्बर स्टुडेंट देखें अब कोशन नम्बर थार्टीन है B-square-C-square upon A-square sin 2 A-C-square-A-square B-square-sin 2 B A-square-B-ская-C-square sin 2 C यह हमने LHS लिया है और RHS के equal प्रूव करना है 0 तो असान होता है अब कल्कुलेट करके इसमें B स्केर माइनस C स्केर है, अपान A स्केर, यह जो साइन 2 है, इसकी वेलू डाल दिया हमने यहाँ पर, 2 साइन A, कॉस A, यह C स्केर माइनस A स्केर अपान B स्केर है, साइन 2 B, 2 साइन B, कॉस B, और यह आगए A स्केर माइनस B स्केर अपान C स्केर है, इस तरह से हमारे पास यह यह वेलू आगे श्टुडेंट, अब एक मैं साइन ला है, साइन ला लगा दो, कॉस A है, तो कॉस ला लगा दो यहाँ पर, तो क्या बनेगा देखें हम B square minus C square upon A square to sign A क्या होता है student A by K अभी बताया है आपने question में किया था sign A क्या होता है A by K यहां पर देखो लिख सकते हैं because हमारे पास A sign A, B sign B equal to C sign C यह होता है student हमारे पास equal to K upon A therefore A upon K क्या होगा, sign A, B upon K क्या होगा, sign B और C upon K क्या होगा, sign C से result निकल जाएगा न, solve करके, K नीचे लाओगे A by K और sign A उधर चला गया, ऐसे sign B, sign C और को से निकालना हो तो student क्या होगा, B square plus C square minus A square upon 2 B C, इस तरह से हम यह formula use करेंगे यहां पर, तो को से देखो क्या होगा, B square plus C square minus A square upon 2 B C, यह बन गया, अब देखते हैं, इसमें student आ गया, C square minus A square upon B square into, और यह 2 है हमारे पास, 2 into sign B क्या हो गया, B upon K, cos B क्या हो जाएगा, A square plus C square minus B square upon 2 A C, फिर यहां पर आगा student, A square minus B square upon C square into 2, और sign C हो गया, C upon K, और cos C क्या हो गया, A square, B square minus C square upon 2 A B, यह result हो गया student, अब देखते हैं, हमारे पास सबसे क्या important है, student देखें, यहां पर उपर में कुछ कट रहा है, student आप काड़ दें उसको, देखें, जैसे यहां पर 1 A है, 1 A कट गया, ठीक है, इसमें 1 B है, और 1 B कट गया, यह C है, 1 C कट गया, तो आप देखतें, A, B, C, और 2 और K, यानि 2 A, K into 2 A, B, C, यह 2 A, B, C, K, सभी के अंदर आ जाएंगे, यहां भी देखो, 2 A, C, K और B, तो 2 A, B, C के हो गया, इसमें भी देखो, 2 A, B, C, और K, इसका मतलब सभी question में, student हमारे पास जो result आ रहा है, वो क्या रहा है, यह आ गया, 1 upon, और एक चीज़ और कट रहा है, student देखो, सभी में common कट रहा है, वो क्या कट रहा है, यहां पर 2, यह 2, यह 2 कट गया, यह 2, यह 2 कट गया, तो 2 कट कर केवल A, B, C, K common आ गया हमारे पास, हम क्या लिखेंगे, A, B, C, K, A, B, C, यह सभी में से common आ गया, अब बचा क्या, B square minus C square, into B square plus C square minus A square, फिर C square minus A square, A square plus C square minus B square, फिर plus A square minus B square, into A square B square minus C square, अब student हम क्या करेंगे, इसको multiply कर देंगे, K, A, B, C, अब B square से सभी को करो, तो क्या बन जाएगा, B4, B square, C square minus A square, B square, अब C square से सभी को करेंगे, student तो क्या बन जाएगा, B square, C square minus C4, A square, C square, माइनस, माइनस, प्लस, अब इनको खोलेंगे, student तो बन जाएगा, C square, A square, तो बनेगा a square c square c4 minus b square c square अब minus a square से multiply करेंगे तो a4 a square c square plus a square b square अब a square को सभी से multiply कर देंगे student a4 a square b square minus a square c square minus a square b square इनको multiply कर देंगे minus b4 plus b square c square अब student इनको हम cancel करेंगे तो देखो सारे के सारे cancel हो रहे हैं जैसे हमने b4 दल लिया तो हमारे पास b4 कहां पे आ रहा है minus और plus कट गया अब b square c square तो minus plus कट गया a square b square तो यहां पे आएंगे देखो a square b square plus minus कट गया अब c4 ले रहे हैं तो c4 यह कट गया अब a square c square लिया तो यह plus minus कट गया अब plus का a square c square तो minus का a square c square कट गया 20 का c square minus का तो 20 का c square plus कट गया अब a4 plus है तो यहां पर a4 minus भी होगा अब उसके बार a square b square positive a negative therefore सारे कट गया student हमारे पास result क्या बच गया इसमें result बच गया 0 तो 1 upon k abc into 0 multiply होकर 0 आ गया right hand side therefore lhs equal to rhs और hence प्रूब जो भी कहा था वो प्रूब हो गया student तो देखते हैं एक बड़ बीफिंग करता हूं student में देखें हमने lhs लिया है sign 2a sign 2b sign 2c इनका formula two sign a cos होता है डाल दिया two sign b cos b two sign c cos ही इसमें sign law डाल दिया student sign क्या होता है a upon k और cost formula b s square minus a square upon 2bc हो जाएगा इसे सब में डालते गए student जो कट रहा है काट दिया जो common निकाला है common निकाल दिया जो बजगे इनको वापस multiply कर दिया फिर काट दिया और 0 आगया तो student आपने देखा इस तरह से question number मैंने 9 से लेकर 13 तक इस video lecture 28 में दिये हैं अब इसका क्यों तीन question और रहा गया है जो video lecture 29 में मैं दे रहा हूं तो आपका ncrt with supplementary वो पूरी तरह से complete हो जाएगा और i think आपको सारा समझ आ गया होगा और उसके बाद मैं next आपको इस पर test दूँगा और आप वो test जो है self-evolution test करेंगे तो आपका confidence और बढ़ जाएगा student thank you